नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया अब लोकली फाइटर जेट डेवलप करने में लगा हुआ है। तेजस मार्क वन ए बन रहे हैं, मार्क वन ए के ऊपर भी काम शुरू हो जाएगा। इसके अलावा तेजस मार्क टू और AMCA आने वाले दिनों में हमारे बड़े प्रोजेक्ट होंगे। आज हम बात करेंगे कि ये तेजस मार्क टू और AMCA एक्चुअल में किस स्टेज के ऊपर अभी है और क्या इनकी प्लानिंग होगी। साथ ही जब AMCA fifth generation fighter jet आएगा तो उस समय ये फाइटर जेट किस तरह से आएगा और कैसे इंडियन एयरफोर्स की डायरेक्टली मदद करेगा और इसका वार सिनेरियो के अंदर क्या रोल होगा, तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि AMCA के जरिए अब HAL भी DRDO को ज्वाइन कर चुका है, यानी कि प्रोटोटाइप बनाने में HAL ही काम करेगा। और दूसरी बड़ी बात, जहां तक तेजस मार्क टू के अभी के स्टेज की बात है, ये किस लेवल तक पहुंचा है, तो इसका कंप्रीहेंसिव डिजाइन रिव्यू तैयार हो चुका है और जिसे क्लियरेंस भी मिल चुकी है, जिसका सीधा सा मतलब है कि अब प्रोटोटाइप बनाने के लिए काम शुरू हो चुका है, इसमें किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। और जहां तक AMCA की बात है तो ये इससे एक Step पीछे है, यानी कि ये अभी प्रिलिमिनरी डिजाइन रिव्यू पे पहुंचा है और इसका CDR अगले साल के एंड तक पूरा हो जाएगा। और दोस्तों अगर हम ADA यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के हेड गिरीश देवधर की माने तो उनका कहना है कि AMCA की स्टेल्थ शेपिंग हो चुकी है, इसके अलावा इसका डिजाइन भी मैच्योर हो चुका है, इंटरनल सिस्टम भी पूरा हो चुका है और अगले साल इसकी मेटल कटिंग शुरू हो जाएगी, यानी आप कह सकते हैं एक तरह से प्रोटोटाइप का निर्माण शुरू हो जाएगा। और प्लान की माने तो 2024-25 तक इसका पहला फ्लाइट का प्लान है और इसके पांच प्रोटोटाइप बनाए जाएंगे। अब दोस्तों इसका फायदा क्या होगा, अगर AMCA Indian air force को ज्वाइन करता है तो ये दोस्तों एनिमी के अंदर Deep Strike कर सकता है उनके एरिया के अंदर, क्योंकि ये रडार की पकड़ में नहीं आएगा। और ऐसे में जो नॉन स्टेल्थी फाइटर जेट है जैसे Sukhoi thirty M K I, Jaguar, Mirage, Tejas, ये दोस्तों road, railway, airfield, depot, ground forces, इनके ऊपर अटैक करके हैवी कैजुअलिटी कर सकते हैं। और मान लीजिए चाइना के साथ में युद्ध हो जाए तो AMCA Deep Strike करेगा चाइना के अंदर, उसके रेल और रोड लिंक को तोड़ देगा और तिब्बत के बहुत से अंदर के एरियाज के अंदर पीपल्स लिबरेशन आर्मी को, उसकी डिवीजन को एकदम से आइसोलेट कर देगा। और ये काम AMCA कैसे करेगा दोस्तों, इसके चार रीजन है। पहला आपको बताना चाहूंगा कि ये स्टेल्थी है, यानी कि ये रडार की पकड़ में नहीं आएगा। दूसरा है इसकी सुपर क्रूज क्षमता, जो कि दोस्तों पॉसिबल करती है इसे साउंड की स्पीड से भी फास्टर फ्लाई करने के लिए, और ये होता है इसकी बिना इंजन के इन्वॉल्व किए फ्यूल गजलिंग आफ्टर बर्नर की वजह से। और तीसरा कारण है इसके एडवांस एवियोनिक्स और सेंसर, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस है, नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशन को एनहेंस करते हैं, पायलट एयरक्राफ्ट इंटरफेस को बेहतर करते हैं। और चौथा दोस्तों, ये अपने टारगेट को लंबी दूरी से भी एंगेज कर सकता है, डिटेक्ट कर सकता है।
और जहां तक दोस्तों इसके वेपन ले जाने की क्षमता की बात करें तो इसका ऑल अप वेट 20 टन होगा। इंटरनल बे के अंदर ये वन एंड हाफ टन के वेपन कैरी कर सकेगा और अगर इसे नॉन स्टेल्थ मोड में इस्तेमाल किया जाता है तो बाहर भी ये फाइव टन के वेपन कैरी कर सकता है। और इसे अगर एक बॉम्बर के तौर पर इस्तेमाल किया जाए तो ये दोस्तों 6.5 टन के वेपन्स को कैरी कर सकता है। हालांकि इसकी स्ट्राइक रेंज के बारे में अभी कुछ भी खुलासा नहीं किया गया है, लेकिन ये दोस्तों 1000 किलोमीटर तक अंदर तक स्ट्राइक कर सकता है। और दोस्तों पॉसिबल ये सारी चीज़ें कैसे होंगी, इसको पावर कैसे मिलेगी, तो दोस्तों अभी तो इसके अंदर एफ चार सौ चौदह जनरल इलेक्ट्रिक का इंजन इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन आने वाले समय में इंडिया का लोकली बना 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट का इंजन होगा, तो दो इंजन इसे 220 किलो न्यूटन का थ्रस्ट देंगे इसकी सुपर क्रूज स्पीड के लिए। और दोस्तों ये मान के चलिए इंडिया के इस इंजन के बाद में इंडिया चाइना से भी आगे हो जाएगा, क्योंकि ऐसा इंजन चाइना के पास भी आने वाले समय में नहीं होने वाला और कोई देश भी उसकी मदद नहीं करने वाला है। और दोस्तों जब हमारे former defence minister Manohar Parrikar ji ने AMCA के लिए बात की थी, इसे शुरू किया था, तो उन्होंने कहा था कि इसका फोर बिलियन डॉलर का कॉस्ट आएगा इसे डेवलप करने का, जिसमें इंजन भी शामिल है। तो आप समझ सकते हैं कि इंजन की कल्पना भी उन्होंने पहले ही कर ली थी। हालांकि अमेरिका के साथ में बात की गई थी को डेवलप करने की, लेकिन वो सफल नहीं हो सकी। और अमेरिकन लॉ भी ऐसे हैं कि वे इसे अलाउ नहीं करते हैं। लेकिन अभी के लिए हम ये कह सकते हैं जो पास्ट में हमने प्रोजेक्ट शुरू किया था, जिस पर इस गवर्नमेंट ने इतनी मेहनत की है, अब ये जरूर सफल होगा। सारी चीज़ें ट्रैक पे चल रही हैं। धन्यवाद, जय हिंद।